सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study City GK को और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Study City GK के अंदर। दोस्तों आज हम करने वाले पशुओं के वंश और उनके वैज्ञानिक नाम। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लगभग हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस बनता है और दोस्तों अक्सर आजकल के जो एग्जाम हो रहे हैं उनमें इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले हम पढ़ते हैं भेड़ के बारे में। दोस्तों जो भेड़ का जो वंश होता है दोस्तों वो होता है ओविस। दोस्तों वंश आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वंश से हम वैज्ञानिक नाम किसी का भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो आप वंश जरूर याद कर लें इनका। तो भेड़ का जो वंश होता है दोस्तों वो होते हैं ओविस, ठीक है। और जो भेड़ का जो वैज्ञानिक नाम की बात करें तो दोस्तों वो होता है ओविस एरिज या एरिस। दोस्तों मैं बता दूं आपको, जो वंश का नाम है ना वो वैज्ञानिक नाम के आगे लगा हुआ मिलेगा हर एक पशु के, ठीक है। तो ये बात आप याद रखें। अगर आप वंश का नाम याद कर लेते हो दोस्तों तो आपके लिए इतना आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसके अंदर आपको एक वंश से एक ही क्वेश्चन मिलेगा, एक ही ऑप्शन मिलेगा, तो उसमें आप वंश को देख के भी टिक कर सकते हो अगर आपको आगे वाला नाम बेशक याद न हो, ठीक है। तो चलते आगे। अगला दोस्तों यहाँ पर हम समझते हैं बकरी का, ठीक है। जो बकरी है इसका जो वंश होता है दोस्तों वो होता है कैप्रा, ठीक है, कैप्रा होता है। और इसका वैज्ञानिक नाम की बात करें तो दोस्तों कैप्रा हिरेकस, ठीक है। अगर आपको कैप्रा याद हो जाता है तो हिरेकस की तो इतनी कोई बात नहीं होती दोस्तों, तो आपको याद रखना है बकरी का जो नाम है दोस्तों वो होता है कैप्रा हिरिकस। वंश का नाम आप जरूर याद कर लें दोस्तों। और मैं आपको बता दूं ये हरियाणा का जो अभी एग्जाम हुआ है रिसेंटली हरियाणा एसआई का, उसमें भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था बकरी का वैज्ञानिक नाम, ठीक है दोस्तों। तो बकरी का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है, कैप्रा हिरेकस। चलते हैं आगे। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, गाय या मवेशी भी आपको कहा जा सकता है, कैटल, ठीक है दोस्तों। इस इनका जो वंश होता है दोस्तों वो क्या होता है गाय का, बोस, ठीक है। वंश क्या होता है, बोस। और वैज्ञानिक नाम की जब बात करें तो दोस्तों वैज्ञानिक नाम इनके हम दो प्रकार से डिवाइड कर रखे हैं। और वैज्ञानिक नाम दो प्रकार से क्यों डिवाइड है दोस्तों, क्योंकि दो प्रकार की प्रजातियां पाई जाती गाय में। एक तो दोस्तों पाई जाती है हम्पलेस, मतलब कुबड़ के बिना, बिना कुबड़ वाली, और एक हम्प्ड कुबड़ वाली। तो दोस्तों इस प्रकार की ये गायियाँ पाई जाती है। अगर आपको दोस्तों इसके बारे में डिटेल से जानना गाय के लिए तो गाय की नस्लों के नाम से हमने वीडियो करा रखी है, आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, वहां से आपको पूरी जानकारी वहां से मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जो हम्पलेस जो होता है, जो कुबड़लेस होता है दोस्तों, ये विदेशी गायियाँ होती है, ठीक है। और हम्प्ड वाली ये भारतीय गायियाँ होती है, भारतीय गायों में कुबड़ पाया जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर वैज्ञानिक नाम की। दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो वंश होता है ना उसको पहले रखा जाता है वैज्ञानिक नाम से, ठीक है, बोस, और यहाँ पर बोस टोरस, ठीक है, टोरस या टोर्स, ठीक है।
टोयरस हो जाएगा, बोस टोयरस। और यहाँ पर बोस टोयरस तो हो जाएगा दोस्तों विदेशी गाय का, और इंडिया वाली का तो बड़ा ही आसान है, इंडिकस, ठीक है, इंडिकस आ जाएगा तो आप आसानी से उसको टिक कर सकते हैं, लेकिन बस आपको वंश याद होना चाहिए। अब देखो दोस्तों वंश मैं याद करवा देता हूँ और वैज्ञानिक नाम भी आपको याद हो जाएगा। मैं ट्रिक बता देता हूँ आपको, आप यहाँ से कैसे याद करोगे, रिलेट करना है हमें। यहाँ पर दोस्तों बोस, ठीक है, अब बोस को तो आप पता ही है दोस्तों, बोस कौन होता है, ठीक है। अगर पशुओं में बोस की बात करें तो पशुओं में बोस होता है गाय, इस प्रकार से आप याद कर लो, ठीक है। पशुओं में बोस कौन होता है, गाय होती है। इस प्रकार से याद कर लोगे तो आपको आसानी से ये याद हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों भैंस। भैंस जो है, ठीक है, इसका जो वंश होता है दोस्तों बड़ा ही आसान है इसका वंश याद करना, क्योंकि भैंस को इंग्लिश में क्या कहा जाता है दोस्तों, बफेलो, ठीक है, बफेलो कहा जाता है। और इसका देखो वंश पढ़ के देखते हैं, बुबेलुस, मतलब बफेलो की तरह से इसका साइंस नजर आ रहा है हमें, बफेलो बुबेलुस, ठीक है। तो ऐसे करके आप बड़ा ही आसानी से भैंस का जो वैज्ञानिक नाम है या वंश नाम है वो आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो दोस्तों भैंस की जब बात करें, अब भैंस भी दो प्रकार की होती है दोस्तों, इसकी भी हमने एक वीडियो बना रखी है भैंस की नस्लों से रिलेटेड, वो आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो यहाँ पर दोस्तों भैंस होती है एक तो जल भैंस और एक होती है दलदली भैंस। दोस्तों जल भैंस जो होती है ना वो इंडियन भैंसें होती हैं, उनको जल भैंसें कहा जाता है। और जो दोस्तों दलदली भैंसें होती हैं ये विदेशी भैंसें होती है, ठीक है। अब इनके जो वैज्ञानिक नाम है उसकी बात करते हैं दोस्तों। मैंने अभी आपको बताया था वंश का नाम आगे, ठीक है, वंश का नाम आगे रखेगा बुबेलुस और इसका बुबेलिस। तो बड़ा ही आसान है भैंस का नाम तो दोस्तों, बुबेलुस उसके वंश जैसा ही नाम है, बस लू का ली कर दिया है, बुबेलुस बुबेलिस, ठीक है। और यहाँ पर जब बात करें हम दोस्तों विदेशी जो भैंसें हैं, दलदली भैंसें हैं, उनकी बात करें तो इसका जो नाम हो जाएगा दोस्तों बुबेलुस, ठीक है, कैरामबिसिस, कैराम्बिसिस, ठीक है दोस्तों, कैराम्बिसिस हो जाएगा इसका। तो इसको आप याद रख लें, ठीक है। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं सुअर। दोस्तों सुअर को स्विन कहा जाता है, स्वाइन कहा जाता है, ऐसे हम पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। और सुअर को दोस्तों पिग भी कहा जाता है, ठीक है। कभी आप कहो कि पिग कहा जाता है सुअर को, तो दोस्तों आप कहीं पर भी सर्च करके देखिए, इसको ये भी कहा जाता है। अब सुअर की बात करें दोस्तों, सुअर का जो वंश होता है वो होता है सूस। तो बड़ा ही आसान है दोस्तों इसको याद करना, वंश को भी आप दोस्तों ट्रिक से या वर्डों से आप याद करो इस चीज़ को, या तो कोई वर्ड सेम मिल जाए आपको, या फिर कोई ट्रिक बना लो उसकी, ठीक है। अब देखो सुअर में सू आ गया, सू, और इसमें भी तो सू आएगा दोस्तों, ठीक है, सूस, ठीक है, सुअर से सूस जो इसका वंश हो जाएगा। और आपको पता है दोस्तों वंश का नाम जो है वैज्ञानिक नाम के आगे मिलेगा, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। और अगर आपको वंश का नाम याद हो गया तो आपको सब कुछ याद हो गया, ये समझ लो, ठीक है।
तो यहाँ से समझते हैं दोस्तों, इसीलिए मैं जोर दे रहा हूँ आपको वंश के नाम याद करवाने पर, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों तीन प्रकार के सुअर पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पहले का जो है जो नाम होगा वैज्ञानिक वो होगा सूस स्क्रोफा, ठीक है दोस्तों, सूस स्क्रोफा। और दोस्तों दूसरा है सूस विटाटस, ठीक है, और तीसरा जो है सूस डोमेस्टिक, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से आपको पाए जाएंगे। अब आप इन तीनों को बस एक नज़र में पढ़ लें, आपको तो सिर्फ नाम याद रखना है सूस, क्योंकि ऑप्शंस में एक ही प्रकार का मिलेगा, सूस लिखा हुआ मिलेगा, उसके आगे बस वो आप टिक कर, ठीक है। तो चलते दोस्तों आगे। तो ऊँट के बारे में बात करते हैं। ऊँट का जो वंश है दोस्तों वो है कैमेलियस। तो दोस्तों इंग्लिश में ऊँट को क्या बोला जाता है, कैमल बोला जाता है। उसी प्रकार से दोस्तों बिल्कुल ही नाम में ही आपको देखने को मिल जाएगा कैमल, तो कैमेलियस इसका वंश हो जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार से हमने इसका कुल भी याद किया था। अब वैज्ञानिक नाम की बात करें तो दोस्तों कैमेलियस और ये कैमेलियस बैक्टीरियनुस जो है दोस्तों ये एशियन ऊँट जो होता है दो कुबड़ वाले, उसका नाम है दोस्तों, ठीक है। और दूसरा जो नाम है दोस्तों कैमेलियस, कैमेलियस ड्रोमेडारियस, ठीक है, ड्रोमाडारियस जो है उसका जो नाम है दोस्तों ये है अरेबियन वन कुबड़ वाला जो ऊँट होता है दोस्तों ये उसका नाम है, ठीक है। तो आप इस प्रकार से आप इनको याद रख सकते हैं। चलते आगे दोस्तों, आगे है घोड़ा। तो दोस्तों घोड़े का जो वंश है दोस्तों, घोड़े का वंश है एकोस, एकोस वंश है घोड़े का। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमने जो वीडियो करवा रखी है आपको पशुओं के कुल से रिलेटेड, उसमें मैंने सारे पशुओं को जिस कुल में जो पशु आते हैं वो सभी बताए। जैसे घोड़े के साथ में गधा भी आता है, खच्चर भी, टट्टू भी, इस प्रकार से ये आते हैं। तो दोस्तों वहाँ पर जो भी कुल है उसके अंदर मैंने सारे मेंशन कर रखे हैं, तो आप वहाँ पर जाके देख लें। क्योंकि दोस्तों अब देखो दोस्तों जो वंश है, इस वंश के अंदर बात करें तो ये घोड़ा है। अब घोड़े का वंश क्या है, एकोस। अब गधे का भी यही वंश है दोस्तों, ठीक है। तो गधे के नाम के जो वैज्ञानिक नाम है दोस्तों गधे का, उसके आगे भी एकोस ही लगेगा। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, अगर वो नाम आप याद कर लेते हो तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो घोड़े का जो नाम याद करते हैं वैज्ञानिक वो है दोस्तों एकोस कैबलुस, ठीक है, ये घोड़े का वैज्ञानिक नाम है। आगे चलते हैं, आगे गधा, डोंकी या एस भी बोलते हैं जिसको। दोस्तों गधे का जो वंश की बात करें तो एकोसी वंश से मैंने अभी आपको बताया था। वैज्ञानिक नाम की बात करें तो वैज्ञानिक नाम हो जाएगा एकोस एसिनस, ठीक है दोस्तों, एकोस एसिनस इसका नाम हो जाएगा। यहाँ से आप याद कर सकते हैं, जैसे गधे को बोला जाता है एस, तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा एस नजर आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है बिल्ली। दोस्तों बिल्ली की बात करें तो बिल्ली का जो वंश है दोस्तों वो होता है फेलिस, ठीक है। फेलिस जो वंश होता है वो बिल्ली का वंश होता है। इंग्लिश में बिल्ली का नाम होता है कैट, क्योंकि हमने इसलिए मेंशन कर रखा है दोस्तों क्योंकि इसका नाम भी जो है वो कैटस आएगा, ठीक है। इसलिए जो वैज्ञानिक नाम है उसका जो वैज्ञानिक नाम है बिल्ली का ये है दोस्तों फेलिस कैटस, ठीक है, फेलिस कैटस इसका नाम हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखो आपको कैट भी दिखाई दे रहा है, लेकिन आप फेलिस भी याद रखना, ठीक है। हो सकता है आपको वंश अलग दे दें और कैट लगा दे आपको कंफ्यूज करने के लिए, तो आप याद रख लेना दोस्तों, ठीक है।
आगे दोस्तों भारतीय हाथी। अब दोस्तों भारतीय हाथी की बात करें दोस्तों, हाथी दो प्रकार के पाए जाते हैं, एक तो भारतीय हाथी और एक पाए जाते हैं दोस्तों अमेरिकन हाथी। तो भारतीय हाथी की बात करें तो बड़ा ही सिंपल है दोस्तों उसका वंश याद करना, क्योंकि काफ़ी हद तक आपको एलिफेंट की जो स्पेलिंग है वही नज़र आएगी, एलिफस। ठीक है दोस्तों, एलिफस जो होता है ये भारतीय हाथी का जो वंश है। वैज्ञानिक नाम याद करें तो दोस्तों एलिफस मैक्सिमस, ठीक है, मैक्सिमस, एलिफस मैक्सिमस जो इसका नाम होता है। अब दोस्तों एलिफस तो आपको एलिफेंट से नज़र आ ही जाएगा, ठीक है। अगर आपको इसमें भी कंफ्यूज किया जाए, एलिफस दो तीन ऑप्शंस में दे दें तो आप क्या करोगे दोस्तों, मैक्सिमस की बात करें तो मैक्सिमस जो होता है दोस्तों, मैक्सिमम इसको पढ़ें आप एक बार। मैक्सिमम का मतलब होता है बहुत बड़ी चीज़ या बहुत ज़्यादा चीज़, मैक्सिमम चीज़ होती है। तो दोस्तों मैक्सिमम साइज होता है हाथी का, तो इस प्रकार से आप इसको याद कर सकते हैं, बहुत बड़ा साइज होता है तो इसलिए आप इसको आसानी से याद कर लोगे, ठीक है। आगे चलते दोस्तों, आगे बात करते हैं अमेरिकन हाथी की, ठीक है। जो अमेरिकन हाथी है दोस्तों उसका जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है लोक्सोन डाटा, ठीक है। लोक्सोन डाटा जो है उसका वैज्ञानिक नाम होता है, सॉरी वंश होता है। और वैज्ञानिक नाम की बात करें तो दोस्तों लोक्सन डाटा अफ्रीकाना, ठीक है। जैसे अमेरिकन होता है इसी प्रकार अफ्रीकाना, आप ऐसे रिलेट कर लो दोस्तों, जैसे अमेरिकन हाथी है वो अमेरिका में ज़्यादा नहीं अफ्रीका में ज़्यादा पाया जाता है, इस प्रकार से आप इसको रिलेट करके आसानी से याद कर सकते हो, ठीक है। आगे दोस्तों कुत्ता। अब कुत्ते का जो वंश है दोस्तों वो है कैनिस, कैनिस वंश है कुत्ता, ठीक है। और वैज्ञानिक नाम याद करें तो दोस्तों कैनिस फैमिलीरियस इसका वैज्ञानिक नाम है। बड़ा ही आसानी से हम इसको याद कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कैन को, कैनिस जो है उसको अलग अलग कर लेते हैं, एक को कैन और एक इज. कैन का मतलब सकना, ठीक है दोस्तों, आप सभी को मालूम होता है। कैनिस फैमिलीरियस मतलब फैमिलीरियस मतलब फैमिली। अब दोस्तों कैनिस मतलब कैनिस को मैंने कैन और इज में तोड़ दिया तो मतलब हो सकता है, क्या हो सकता है, फैमिलियस। अब हम एक ट्रिक सी बना रहे हैं दोस्तों, कुत्ता जो होता है वो हर फैमिली का एक प्रकार से हिस्सा होता है, ठीक है, हर फैमिली का हिस्सा हो सकता है, ठीक है। किसी किसी फैमिली में नहीं भी होता, लेकिन हर फैमिली में सभी लोग अपने घर में कुत्ता पाल के रखते हैं, तो फैमिलीयस का क्या होता है, हिस्सा होता है। इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं इसको, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे खरगोश। खरगोश की बात करें तो दोस्तों खरगोश का जो वंश है वो हो जाएगा दोस्तों आर्य कैटोलागस, ठीक है, आर्य कैटोलागस जो है इसका वंश हो जाएगा दोस्तों। वैज्ञानिक नाम है दोस्तों वो हो जाएगा आर्य कैटोलागस कैनिकलस, ठीक है, कैनिकलम या कैनिकलस जो है इसका दोस्तों वैज्ञानिक नाम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देना दोस्तों। I hope कि दोस्तों यहाँ से आपके एग्जाम्स में और भी एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाएं और आपका एक भी क्वेश्चंस गलत नहीं होगा दोस्तों, अगर आपने ये वीडियो अच्छे से पढ़ ली दोस्तों, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।